हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको सैमसंग गैलेक्सी S8 की Specifications और इसका जो प्रोज एंड कॉन्स होंगे उसके बारे में और इसका क्या प्राइस रहेगा उसके बारे में सब कुछ डिटेल में बताएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक आप देखते रहिएगा। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात की ये लॉन्च कब होने वाला है, तो ये बेसिकली आपको सब कुछ Rumored है, अभी तक सब कुछ अभी डिटेल्स में नहीं आपको सब कुछ अनाउंस हुआ है। तो बेसिकली इसमें जो इसकी लॉन्चिंग होगी वो होगी अप्रैल 2017 के अंदर। तो बेसिकली इसका जो डिस्प्ले साइज़ होगा, स्क्रीन साइज़ होगा, वो रहने वाला है इसमें 5.8 इंचज़ का। तो बेसिकली आप सब कुछ सोच रहे होंगे यार 5.8 इंचज़ बहुत ज़्यादा हो गया, हमारे फ़ोन यूज़ नहीं कर पाएंगे, हमें सुनने में मुश्किल होगी। तो बेसिकली ऐसा नहीं है, अगर आप 5.5 इंच का फ़ोन ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं तो आपको मुश्किल बिल्कुल भी नहीं होने वाली, क्योंकि अगर आप एक साइड पे 5.5 इंच का कोई भी स्मार्टफोन रख लीजिए और सैमसंग गैलेक्सी एट s8 रख लेंगे सामने, तो आपको दोनों एक सेम ही लगने वाले दिखने में, क्योंकि जो इसकी जो स्क्रीन की जो एक्सपेक्ट रेशो है वो आपको 84.4% आपको मिलेगी। बेसिकली आपकी लेंथ आपकी फ़ोन की सेम रहने वाली है, पर जो आपकी स्क्रीन जिसके अंडर आ रही है वो आपको 84.4% आपको मिलेगी। बेसिकली आपकी 5.8 इंच स्क्रीन, जो कि बहुत अच्छा है। आपको प्लास्टिक एरिया सब कुछ कवर कम हो जाएगा, बाकी आपका स्क्रीन साइज़ ज़्यादा रहने वाला है, तो इस करके आपको इतना मुश्किल नहीं होगा आपको कैरी करना अगर आप five point five eight inch, five point five inch का ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं तो। तो इसमें जो रेजोल्यूशन की बात करें वो तो इसमें कमाल के ही इन्होंने दे दिए पिछले एस सेवन की तरह। जैसे कि आप जानते हैं fourteen fourteen forty into two nine six zero pixels का आपको इसमें रेजोल्यूशन मिलता है, जो कि फोर के अल्ट्रा एच डी आपको की बेसिकली आपको स्क्रीन मिल गई इसमें। और पिक्सल डेंसिटी की बात करें तो वो भी कमाल की है दोस्तों। ऐसी आपको परफॉर्मेंस वाला फ़ोन आपको सिर्फ एक, एक, एक ही ऑर्गेनाइजेशन से आप उम्मीद करते हैं जो दे सकता है, वो है सैमसंग। सैमसंग के कई काफ़ी पीछे रही थी कि ये बहुत सेट सैंग होते हैं, ऐसा कुछ होता है। भाई ऐसा कुछ नहीं होता है। आप इसमें एक बार इसकी जो, ये जो इसकी जो प्रोसेसर्स हैं, चिपसेट्स हैं, उसको मेजर करिए किसी और फ़ोन से, आपको पता लग जाएगा। तो बेसिकली इसमें जो इसमें पिक्सल्स की डेंसिटी आपको दी गई है 568 है, पी पी आई की दे दी है, जो कि बहुत ही अल्ट्रा एच डी आपको वीडियो आपको स्क्रीन पे प्ले होगी, आपको अल्ट्रा एच डी रेजोल्यूशन आपको मिल रहा है। तो मल्टी टच इसमें भी है, ten, ten plus multi H D, multi touch होगा इसमें आपको। और प्रोटेक्शन की बात करें तो इसमें Corning Gorilla Glass आपको 5 मिल जाएगा और 3d touch display भी मिल रहा है आपको इसमें। और अगर हम इसमें एंड्रॉयड की बात करें तो इसमें आपको एंड्रॉयड जो बेसिकली आप इस करंट में चल रहा है 7.0 वो आपको मिलने वाला है इसमें अपने सैमसंग गैलेक्सी S8 के अंदर। चिपसेट की बात करें तो Qualcomm M S M eight double nine eight Snapdragon eight thirty five का आपको चिपसेट मिलेगा। सी पी यू की बात करें इसमें तो इसमें फिर से इसने बाजी मार ली है दोस्तों। आपको 4.2 गीगा हर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही हाई परफॉर्मेंस प्रोसेसर है। जो बेसिकली देखा जाए इसमें जो इसकी जो प्रोसेसेस हैं और जो कोर्स हैं बेसिकली ऑक्टा कोर है, तो इसमें जो चार चार जो कोर्स हैं वो डिवाइड कर दी गई हैं, जो कि जो पहली चार कोर्स होंगी वो 2.5 गीगा हर्ट्ज़ पे रन होंगी और जो जो बाकी बाकी दूसरी की चार होंगी वो वन पॉइंट नाइन गीगाहर्ट्ज़ पे रन होगी। तो बेसिकली इसमें जो एड्रीनो आपको मिल जा रहा है, मिल रहा है जीपीयू आपको एड्रीनो 540 मिल रहा है। तो बेसिकली एक कॉम्बिनेशन रहता है जो सैमसंग का बहुत कमाल का रहता है। इसमें परफॉर्मेंस वाइज आपको कहीं पे भी आपको लैग नहीं मिलेगा, कहीं पे भी आपको कहीं पे भी कुछ भी आप इसमें हाई एंड गेमिंग का मज़ा उठा सकते हैं। मेमोरी की बात करें तो दोस्तों में इसमें आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एक डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाता है, जो आपको अपग्रेड इसमें आपको कंपेटिबिलिटी है two five two fifty six G B तक का इसमें सपोर्ट होगा मेमोरी कार्ड। इंटरनल मेमोरी की बात करें तो दो ऑप्शंस में आपको मिलता है, सिक्सटी फोर जी बी में और एक one twenty eight G B में। और रैम की बात करें तो दोनों दोनों आपको दोनों वेराइटी में आपको सेम ही मिलेगी, फोर जी बी ही मिलने वाली है सिक्सटी फोर में भी और one one twenty eight G B में भी आपको फोर जी बी रैम मिलने वाली है। कैमरा की बात करते हैं हम, कैमरा में आपको इसमें जो प्राइमरी कैमरा मिलेगा वो मिलेगा आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का, पर इसमें जो आपको अपर्चर रेट है वो काफ़ी इसमें मज़ेदार इन्होंने बना दिया है। वन पॉइंट सेवन आपको F F one point seven आपको मिलेगा ट्वेंटी सिक्स एम एम पे अपर्चर रेट, जिसमें फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस रहने वाला है, एलईडी फ्लैश तो आपको मिलेगी मिलेगी। और बाकी फीचर्स की बात करें कैमरे में तो आपको 2.5 आपको इसमें one point two point five image sensor आपको मिल रहा है सेंसर साइज़, और वन पॉइंट फोर म्यू मीटर आपको पिक्सल साइज़ मिलेगा, जिसमें आप साइमल्टेनियसली 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोस्तों ये सबसे बड़ी एडवांटेज है कि 12 मेगापिक्सल में आपको कुछ ना कुछ हद तक आपको इसमें एप्पल का टच मिलने वाला है। बेसिकली कोई यूज़र इंटरफेस में तो नहीं मिलेगा, पर जो फीचर्स हैं उसके काफ़ी कुछ मिलते जुलते हैं। जैसे एप्पल में ट्वेल्व मेगापिक्सल का कैमरा दिए दिया है सेवन में, आईफोन सेवन में, तो इसमें भी आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का ही कैमरा दिया है, जो कि एक ठीक है। बट अगर हम डिस्कस करें इसकी डिटेल्स में तो आपको बेसिकली आपको फोर के रिकॉर्डिंग भी करके देगा इसमें। और दूसरा जो आपको इसमें आपको वीडियो को आपको रिकॉर्डिंग मिलने वाली है वो भी आप फोर के में इसको आप कर सकते हैं बेसिकली, तो वो आपको मिलेगी two one six zero pixels पे। जो उसका फ्रेम रेट रहने वाला है वो आपको मिलेगा सिक्सटी फ्रेम रेट पे पर सेकंड। तो बेसिकली ये देखा जाए थर्टी फ्रेम अगर रेट होता तो हम मानते हैं कि चल जस्ट अ बिगिनर आपको फोर के रेजोल्यूशन आपको आउटपुट मिलेगी, बट नहीं, आपको सिक्सटी फ्रेम्स पर सेकेंड में आपको रिकॉर्डिंग करने की इसमें आपको फैसिलिटी दी जा रही है। पर हाँ, ये ज़रूर होगा कि इसमें आपको मेमोरी काफ़ी खर्च होने वाली है, आपकी इंटरनल मेमोरी, अगर आपकी एक्सटर्नल मेमोरी है दोनों खर्च होंगी ऑब्वियसली। इसमें मैं रिकमेंडेड करता हूँ कि आप क्लास टेन ही इसमें मेमोरी कार्ड डालिएगा, तभी आपको आउटपुट का मज़ा आ सकता है, नहीं तो नहीं आएगा, आपको फ़ोन हैंग होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। और वीडियो रिकॉर्डिंग अगर हम फुल एच डी की बात करें तो अब आपको टेन एटी पिक्सल्स पे वन ट्वेंटी फ्रेम रेट पे आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। सेकेंडरी कैमरा की बात करें तो इसमें आपको फिर से इसमें eight point eight megapixel camera मिलेगा, जिसका अपर्चर रेट भी आपको one point F one point seven मिलने वाला है। और इसमें अगर हम और डिटेल में बात करें, इसके और स्पेक्स के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिलने वाला है आपका जो ब्लूटूथ होगा आप वो आपको फोर पॉइंट ज़ीरो मिलेगा, फोर पॉइंट टू मिलेगा सॉरी। और इसमें आपको एन एफ सी सपोर्टेड भी है, बट इसमें आपको जो यू एस बी मिलेगी वो टाइप सी मिलेगी, three point one reversible connector मिलेगा। और इसमें जो हम स्कैनर्स की बात करें, जो हम सैमसंग की एस सीरीज़ से बात, बेसिकली जो हम इसमें काफ़ी इसमें आकर्षित होते हैं तो उसमें सेंसर्स का जिक्र ज़रूर होता है। इसमें बहुत सारे गिने चुने सेंसर्स इसमें दिए गए हैं, जैसे कि आयरिस सेंसर। आयरिस सेंसर आपके रेटिना को स्कैन करने के लिए बेसिकली होता है। फिंगरप्रिंट सेंसर इसमें लगा हुआ है जो कि बैक साइड पे माउंट होगा। और एक्सेलरोमीटर और की प्रॉक्सीमीटर की बात करें तो ये बेसिकली ये सभी सैमसंग के फ़ोन में आपको मिल ही जाएगा। और जायरो भी है इसमें, कंपास भी है, बैरोमीटर है, हार्ट रेट है और S P O two sensor भी है। तो बेसिकली हार्ट रेट और S P O two basically आपको बैक साइड पे ही मिलेगा आपको। और इसमें अगर हम एस पी ओ टू की बात करें, एस पी ओ टू आपका बेसिकली होता है ऑक्सीजन, ब्लड की और जो ऑक्सीजन होती है उसको रेट आपका मेजरमेंट करके इसमें बताएगा, और हार्ट रेट आपकी बी पी एम सब कुछ बताएगा इसमें। और इसमें ब्राउज़र की बात करें तो H T M L five supported है, जावा इसमें सपोर्ट नहीं करता है। तो बेसिकली ओवरऑल हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया है। और हम इसमें अगर हम इसकी जो प्रोस देखते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके प्रोस तो यही है कि जो इसमें चिपसेट आपको दी गई है वो स्नैपड्रैगन एट थर्टी फाइव दिया गया, और इसका सी पी यू तो बहुत ही कमाल का है जो कि फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ का इन्होंने दे दिया है, और G P U Adreno five forty के कॉम्बिनेशन के साथ। तो इसमें जो इंटरनल मेमोरी है वो भी काफ़ी इसमें काफ़ी हद तक आप इसमें इंप्रेस हो सकते हैं, क्योंकि इसमें जो बेसिक आपको इंटरनल मेमोरी मिल रही है वो है सिक्सटी फोर जी बी की। और तीसरा आपका प्रोज इसमें ये है कि आप इसमें four K recording, ultra H D recording आप इसमें कर सकते हैं, वो भी सिक्सटी फ्रेम पर सेकेंड पे। तो बेसिकली देखा जाए और इसकी जो स्क्रीन की जो आपको 5.8 इंचज़ का मिल जा रहा है इसमें रेजोल्यूशन, वो भी फोर के में, और तो उसकी पिक्सल डेंसिटी भी कमाल की है जिसकी आपको मिल जाएगी इसमें, वो आपको मिलेगी 568, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था पीपीआई की मिलेगी। Corning गोरिल्ला गोरिल्ला ग्लास भी आपको मिल रहा है 3d touch display के साथ। ये सब इसकी प्रोज थी दोस्तों। अब इसकी कॉन्स डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली दोस्तों मैं फर्स्ट फर्स्ट कॉन्स इसकी है जो उसके बारे में मैं काफ़ी निराश हूँ। इसमें आपको कैमरा सिर्फ एक बारह मेगापिक्सल का मिल रहा है प्राइमरी कैमरा, और सेकेंडरी कैमरा आपको एट मेगापिक्सल का मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा फील लो होता है, बट इसमें आपको आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा इस चीज़ से लेकर। बट आपको इसमें एक ऑप्शन आपको जो मिल रही है वो आपको इसमें मिल रही है कि फोर के आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बट इसमें अगर कैमरा ऊपर ट्वेंटी मेगापिक्सल होता है या सिक्सटीन मेगापिक्सल भी होता तब भी चल जाता। और दूसरी बात, इसमें आपको रेडियो नहीं मिलने वाला, तो जो कि जो कि आप ट्रैवल करते हैं तो आप रेडियो सुनना पसंद करते हैं, या आपके कुछ फेवरेट प्रोग्राम्स होंगे तो आप इसमें नहीं आप सुन सकते बेसिकली। और तीसरी कॉन्स मैं आपको बता दूं इसमें कि इसमें जो आपका जो इन्होंने बैटरी दी है वो है थ्री थाउजेंड एम एच की नॉन रिमूवल। यहाँ पे काफ़ी मैं निराश हूँ क्योंकि दोस्तों अगर आप देखें फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा प्रोसेसर आपके फ़ोन में रन होगा और फोर जी बी आपकी रैम है बेसिकली और फोर के रेजोल्यूशन आपका रहने वाला है फाइव पॉइंट एट इंच का। तो आपको मुझे नहीं लगता कि वन डे से ऊपर आपको बैकअप देगा अगर आप काफ़ी यूज़ करते हैं फ़ोन को। तो मुझे यहाँ पे थोड़ी सी निराशा हुई। अगर आप इसमें इसमें ये s8 में thirty five hundred M H की या इससे ऊपर बैटरी दे देते तो बहुत ही मज़ा आ जाता। तो बेसिकली इसकी ये प्रोज एंड कॉन्स थी बेसिकली जो हमने डिस्कस करी अभी इस वीडियो में। और इसका अगर हम प्राइस बता दें तो प्राइस बेसिकली इसका जो अभी Rumored है अभी लॉन्च नहीं हुआ जैसे कि आप सब जानते हैं। तो इसका अप्रॉक्सीमेटली प्राइस रहने वाला है फिफ्टी एट थाउजेंड से लेकर सिक्सटी टू थाउजेंड के बीच में, जो कि अमूमन देखा जाए तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि आपको सेंसर सब कुछ सब कुछ में मिल रहा है तो आपको सब कुछ आपकी पैसों की वर्थ है इसमें अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो। तो बेसिकली दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको अभी हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। और आपको अगर कुछ कुछ भी ऐसे रिलेटेड आपको कुछ पूछना है तो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए वीडियो को, और प्लीज़ वीडियो आपको देखने।